सरकारी मेडिकल कॉलेजों की निवासी डॉक्टरों का तीन वर्ष का M.D. सनातकोतर पाठ्यक्रम 20 महिने कोरोना मरीजों की सेवा में निकल गया विविद्ध विशयों में पाठ्यक्रम पूर्ण करने के लिए निवासी डॉक्टरों को समय नहीं मिला इससे उनका शैक्षनिक नुकसान हुआ है कोरोना काल में नुकसान को देखती हुए वैद्य किये शिक्षा विभाग ने शैक्षनिक शुल्क माफ करने का आश्वासन दिया था लेकिन अब आश्वासन की पूर्ती में टाल मटोल किया जा रहा है यही वज़ा है कि सेंट्रल माट ने एक अक्टूबर से राज्य भर में हड़ताल का निर्ने लिया है निवासी डॉक्टरों ने कोरोना काल में 24 गंटे सेवा दी इस बीच कई डॉक्टर कोरोना से पीडित भी हुए दूसरी लहर में डॉक्टरों ने अपने परिवार को भी अंदेखा किया पढ़ाई को छोड़ कर संक्रमन के बीच मरीजों का इलाज किया शैक्षनिक फीस माफिक के संबंद में मार्ड ने एक बार फिर 25 सितंबर को वैद्य के शिक्षा मंत्री को पत्र भेजा था लेकिन उनकी मांग को गंभिरता से नहीं किया गया यही वज़ा है कि अब राज्य भर के निवासी डॉक्टरों ने सामुहिक अवकाश पर जाने का निर्ने ले लिया है इस दोरान केवल एमर्जन्सी, आइसी उ और कैजूल्टी सेवाई ही दी जाएंगी जबकि OPD और WARD में सेवाई नहीं दी जाएगी शैक्षनिक शुल्क माफी के साथ ही रिस्क अलाउंस देने और हॉस्पिटल का रिनोवेशन और कंस्ट्रक्शन की भी मांग की है मेडिकल माट के अध्यक्ष डॉक्टर सर्जल बंसल ने बताया कि कोरोना काल में सभी निवासी डॉक्टरों ने मरीजों की सेवा को प्रात्मिक्ता दी इससे उनकी पढ़ाई का नुकसान हुआ है इस कोरोना काल में शैक्षनिक शुल्क लेना अनुचित है प्रशासन से इसे लेकर पहले भी मांग की गई थी अब यह अंतिम विकल्प रह गया है जल्द यह मांग पूरी होनी चाहिए जिससे मरीजों का नुकसान न हो